रात के वक्त अगर आपको बार बार टॉयलेट जाना पड़ रहा है या अत्यधिक पसीना आ रहा है और इस चीज से आप परेशान हैं तो बता दें कि लक्षण सामान्य नहीं है। और अगर आप ये लक्षण देख रहे हैं तो आपको बता दें कि ये diabetes के शुरुआती संकेत हो सकते हैं। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा। आज हम आपको diabetes के बारे में बताएंगे। diabetes एक ऐसी बीमारी है जो इन दिनों घर घर में देखने को मिल रही है। ये एक सामान्य मेडिकल कंडीशन है जिसे ब्लड शुगर लेवल को मैनेज कर और रेगुलर मॉनिटर कर कंट्रोल किया जा सकता है। diabetes को गंभीर माना जाता है। इसके साथ ही मुख्य रूप से खराब लाइफस्टाइल और खान-पान की वजह से होती है बीमारी। ये तब होती है जब शरीर में इंसुलिन का पर्याप्त उत्पादन नहीं हो पाता। हालांकि इसके लक्षण काफी सामान्य से होते हैं और इस वजह से इसे शुरुआती दौर में पहचान पाना काफी मुश्किल होता है, जबकि अधिक दिनों तक अगर इसे नजरअंदाज किया जाए तो ये जानलेवा भी बन सकती है। इसके लक्षण रात के वक्त अधिक आसानी से देखने को मिलते हैं, जो आमतौर पर काफी सामान्य माने जाते हैं। ऐसे लक्षणों के बारे में आज हम आपको बताएंगे। सबसे पहले बार-बार अगर आपको टॉयलेट आता है या आपको अत्यधिक पसीना आता है, आपको बेचैनी हो या फिर बार-बार आपका मुंह सूखने लगे या आपके पैरों में दर्द हो, ये सभी लक्षण आपको diabetes में देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही diabetes को प्रभावी ढंग से कंट्रोल करने के लिए नियमित रूप से अपने ब्लड शुगर लेवल की जांच कराना जरूरी है। घर पर अपने ब्लड शुगर की जांच करने के लिए रिजल्ट को रिकॉर्ड करने के लिए ग्लूकोज मीटर का उपयोग करें। diabetes कंट्रोल करने के लिए क्या खाएं? सबसे पहले 30 मिनट एक्सरसाइज करें, खूब पानी पीजिए, अपनी डाइट को बैलेंस करें और पर्याप्त नींद लें। इसके साथ ही हेल्दी चीज का सेवन करें। आपको बता दें कि diabetes के दो टाइप होते हैं, एक होता है टाइप 1 और एक होता है टाइप 2। जब शरीर में ग्लूकोज ठीक से स्टोर नहीं हो पाएगा और ऊर्जा की कमी होने लगेगी तो आपकी कोशिकाओं में प्रवेश करने वाले इस कुंजी की आवश्यकता हो सकती है। वो कुंजी इंसुलिन है। ये सभी चीजों की जानकारी होना आपके लिए बेहद जरूरी है। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।